Hello friends, welcome to preparation for all. आज हम करेंगे english में adjective के क्वेश्चन आंसर। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, but for your help no boys would have succeed in an all India competition like this, no error. तो यहाँ पे क्या है कि पूरा सेंटेंस ठीक है, इसमें adjective की कोई भी मिस्टेक नहीं है, इसलिए हमारा ई ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन देखेंगे, he wanted he wanted certain boy to make entry into the principal chamber, no error. अब यहाँ पे क्या है, सर्टेन, तो सर्टेन के साथ क्या लगा है, बॉय, जो क्या है हमारा काउंटेबल सिंगुलर नंबर है, लेकिन सर्टेन के साथ हमेशा क्या लगता है, काउंटेबल प्लूरल नंबर लगता है। या तो हम इसको सर्टेन की जगह असर्टेन कर दें, या तो बॉय की जगह बॉयज करते हैं, तो दोनों तरीके से ये हमारा सेंटेंस ठीक होगा, तो इसलिए बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन देखेंगे, there were only two soldiers but each and every soldiers was equal to five policeman, no error. अब यहाँ पे क्या है कि ईच एंड एवरी, तो ईच एंड एवरी क्या होता है, दो, मतलब दो के लिए सिर्फ यूज़ करते हैं हम, और यहाँ पे क्या है, फाइव पुलिसमैन है, मतलब दो से ज़्यादा है, तो दो से ज़्यादा के लिए हम हमेशा ईच का यूज़ करेंगे। तो ईच एंड एवरी की जगह पे क्या हो जाएगा, हमें ईच का यूज़ करना पड़ेगा, तो इसलिए बी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। फोर्थ क्वेश्चन देखेंगे, the ten captain has each an achievement of his own, no error. अब यहाँ पे है कि ईच एन अचीवमेंट है ना, the captain had each an achievement of his own, तो ये क्या है, पूरा सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है, हमारा ई ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिफ्थ क्वेश्चन देखेंगे, these sort of man attained worldly success by hook और by crook, so they deserve to be looked down upon, no error. अब यहाँ पे है कि सक्सेस है ना, अब attained worldly success by hook by crook, तो यहाँ पे these short a man, अब यहाँ पे क्या है शॉर्ट, लेकिन शॉर्ट के बदले क्या आएगा, शॉर्ट्स आएगा, क्योंकि दीज है ना कि दिस है। या तो हम दीज के बदले दिस लगा दें, या मैन के जो मैन है वो प्लूरल फॉर्म में है वो उसको सिंगुलर फॉर्म में कर दें, एम ए एन कर दें, या तो हम इसको क्या कर दें कि शॉर्ट को शॉर्ट्स कर दें। ठीक है, तो तीनों अगर हम कर सकते हैं तो तीनों में से कोई सा भी चेंज कर सकते हैं, तो हमारा यहाँ पे क्या ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
सिक्स्थ क्वेश्चन देखेंगे, I feel a certain problem in a acquisition of this plan, no error. अब है सर्टेन, और सर्टेन के बाद क्या है, असर्टेन है, असर्टेन के बाद क्या है, प्रॉब्लम्स है। लेकिन हमें क्या करना है, असर्टेन के बाद हमेशा क्या होता है, सिंगुलर काउंटेबल नंबर होता है। तो यहाँ पे या तो सर्टेन कर दें या तो प्रॉब्लम्स को हटा के प्रॉब्लम कर दें, तो दोनों तरीके से ये सेंटेंस हमारा करेक्ट हो जाएगा, इसलिए बी ऑप्शन करेक्ट है। सेवेंथ क्वेश्चन देखेंगे, in spite of facing much problems he did not desert the path of honesty, no error. अब देखिए यहाँ पे क्या है, मच है, तो मच क्या है, क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव के साथ हमेशा मतलब क्या मच नहीं आता, क्वालिटी के साथ आता है, है ना। तो यहाँ पे हम मैनी, क्वांटिटेटिव के साथ क्या आता है कि मैनी आएगा, है ना। और अनकाउंटेबल नाउन के साथ भी क्या आता है, मैनी का यूज करते हैं हम। प्रॉब्लम क्या है, क्वाल-, क्वालिटी है, इसके अंदर क्वालिटी है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, मैनी का यूज करेंगे। तो यहाँ पे बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। एट्थ क्वेश्चन देखेंगे, can you tell me how many eggs and milk he has brought home, no error. अब यहाँ पे क्या है, मैनी एग्स, हाउ मैनी, तो यहाँ पे इसके बाद एंड के बाद भी क्या आएगा, हाउ मैनी, हाउ मैनी नहीं आएगा, हाउ मच आएगा, क्योंकि क्या है, हाउ मच जो है अनकाउंटेबल नाउन की क्या बताता है, adjective बताता है, तो इसलिए क्या हो जाता है, हो जाएगा यहाँ पे हाउ मच मिल्क, तो इसलिए यहाँ पे नहीं लगा है, इसलिए सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। नाइन्थ क्वेश्चन देखेंगे, whole the chapter of the book is full of printing errors which are the outcome of the proof readers carelessness, no error. अब यहाँ पे क्या है, होल द चैप्टर है, लेकिन होल द चैप्टर नहीं होगा, द होल चैप्टर होगा, क्योंकि क्या है, एक होल क्या है, एक क्वांटिटेटिव adjective है, तो उसके पहले द का यूज होगा ना कि बाद में, तो इसलिए हम क्या करेंगे, ए ऑप्शन को टिक करेंगे। टेंथ क्वेश्चन देखेंगे, he did not like to lend me any book और एनी मनी, नो एरर। अब यहाँ पे क्या है कि ये पूरा सेंटेंस जो है बिल्कुल करेक्ट है, तो इसलिए हमारा ई ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। इलेवेंथ क्वेश्चन देखेंगे, her black long hair adds glamour to her look, no error. तो यहाँ पे क्या है, ब्लैक लॉन्ग है, तो ब्लैक लॉन्ग नहीं होगा, लॉन्ग ब्लैक होगा, क्योंकि देखिए adjective ऑफ साइज जो होता है और adjective ऑफ कलर। तो adjective ऑफ साइज के बाद में आता है क्या, adjective ऑफ कलर, तो इसलिए यहाँ पे हर लॉन्ग ब्लैक हेयर होगा। ठीक है, तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाता है यहाँ पे। ट्वेल्थ क्वेश्चन देखेंगे, I began to tremble when I saw a sharp long knife in my enemy's hand, no error. अब यहाँ पे भी देखिए ए शार्प लॉन्ग नाइफ है तो लॉन्ग शार्प नाइफ होगा। ठीक है, क्योंकि क्या अब यहाँ पे क्या है, adjective ऑफ साइज क्या होता है, हमेशा पहले आता है, तो इसलिए ए लॉन्ग शार्प नाइफ का यूज करेंगे हम, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। थर्टीन क्वेश्चन देखेंगे, I saw an anxious pale girl who when asked let me know that she was suffering from consumption, no error. अब यहाँ पे क्या है, एन एनेक्सियस पेल गर्ल के बदले क्या आएगा, ए पेल एनेक्सियस गर्ल। क्यों? क्योंकि देखिए adjective ऑफ ह्यूमन इमोशन को बता रहा है क्या, एनेक्सियस, और पर्सनैलिटी को बता रहा है, तो adjective ऑफ कलर क्या होगा, पहले आएगा। जैसे पेल है तो कलर है, तो adjective ऑफ कलर पहले आएगा, उसके बाद क्या आएगा, adjective ऑफ ह्यूमन इमोशन या पर्सनैलिटी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फोर्टीन्थ क्वेश्चन देखेंगे, it is a fact that Mahatma Gandhi was the first politician of his time, no error. तो यहाँ पे क्या है, फर्स्ट, तो फर्स्ट नहीं यूज करेंगे हम, फॉरमोस्ट यूज करेंगे। देखिए फर्स्ट जो है वो क्या है, पॉजिटिव डिग्री है, फॉर्मर क्या हो जाता है, कंपैरेटिव डिग्री हो जाता है, और सुपरलेटिव डिग्री क्या हो जाता है, फर्स्ट का फॉरमोस्ट हो जाता है। तो इसलिए फॉरमोस्ट जो हमारा, अ, फ-, अ, जो पॉलिटिशियन है वो क्या है, सुपरलेटिव डिग्री क-, में आएगा, तो इसलिए हम क्या करेंगे, मोस्ट मतलब बहुत ज़्यादा, ए, महात्मा गांधी क्या है, एक नाम है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ करेंगे। तो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फिफ्टींथ क्वेश्चन देखेंगे, at the utmost gate was standing a ground holding a gun in his hand, no error. अब यहाँ पे क्या है, अटमोस्ट है, तो अटमोस्ट के बदले आउटर मोस्ट का यूज करेंगे, क्योंकि देखिए कंपैरेटिव डिग्री अटमोस्ट का क्या हो जाएगा, ऑटर या अटर, ठीक है, और सुपरलेटिव डिग्री क्या हो जाएगा, आउटर मोस्ट या अटमोस्ट, और पॉजिटिव डिग्री क्या है, अटमोस्ट है ही। तो ठीक है, जो मतलब इस, अ, वो सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए हमें क्या सुपरलेटिव डिग्री का यूज करना पड़ेगा, क्योंकि क्या है, सबसे बाहर का द्वार बता रहा है, सबसे बाहर का द्वार तो मतलब सबसे बाहर का द्वार क्या सुपरलेटिव डिग्री है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, आउटर मोस्ट का यूज करेंगे। ठीक, तो इसलिए ए ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा यहाँ पे।
सिक्सटीन क्वेश्चन देखेंगे, Delhi is the further from Patna than Kolkata, no error. अब यहाँ पे क्या है, दिल्ली फर्दर, तो फर्दर के बदले क्या लिखेंगे हम, फार्दर लिखेंगे, क्योंकि फार्दर का क्या होता है, मतलब होता है दूर। फर्दर का मतलब, मतलब भी दूरी ही होता है, लेकिन उसमें क्या है, एडिशनल करना पड़ता है, क्या टू का या बिसाइड का यूज़ करेंगे। लेकिन फार्दर, फार्दर का अर्थ भी दूरी होता है, तो यहाँ पे क्या आएगा, फार्दर का यूज़ करेंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सेवनटीन्थ क्वेश्चन देखेंगे, this book is undoubtedly preferable than that in many respect and its printing is also comparatively good, no error. अब यहाँ पे क्या है कि अनडाउटेबल प्रेफरेबल देन, तो देन के बदले हम क्या यूज़ करेंगे, टू का यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि हम जब भी मतलब प्रेफरेबल आए या प्रेफर आए, ये मतलब या सीनियर जूनियर सुपीरियर, ये सारे वर्ड्स आते हैं ना, तो इसके बाद हम कंजक्शन जो देन है उसका यूज़ नहीं करते हैं, हम हमेशा प्रीपोजिशन जो टू है उसका यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसलिए बी ऑप्शन यहाँ पे हमारा करेक्ट हो जाएगा। एटीन्थ क्वेश्चन देखेंगे, of the two player he is the luckiest be sure, no error. अब यहाँ पे है लकीएस्ट, तो लकीएस्ट के बदले लकियर का यूज करेंगे, क्योंकि हम दो बच्चों में क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं। सुपरलेटिव डिग्री का यूज नहीं करेंगे, कंपैरेटिव डिग्री का यूज करेंगे, क्योंकि कंपैरिजन हो रहा है यहाँ पे, तो इसलिए क्या आएगा, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। नाइनटीन्थ क्वेश्चन देखेंगे, you can trust this agency for the last news of this week, no error. अब है यहाँ पे लास्ट, तो लास्ट के बदले क्या आएगा, लास्टेस्ट का यूज करेंगे हम, क्योंकि यहाँ पे भी क्या हो रहा है, कंपेयर हो रहा है, पहले से बाद को क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे लास्ट के बजाय क्या आएगा, लास्टेस्ट आएगा, तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी क्वेश्चन देखेंगे, Seema is senior to me but you, but you are junior than me, no error. तो यहाँ पे क्या है कि हमने पहले इसमें देखा था कि क्या है, सीनियर जूनियर या प्रेफरेबल सुपीरियर इन्फीरियर, इनके बाद क्या आता है, टू का यूज होगा, टू जो हमारा प्रीपोजिशन है उसका यूज होगा, ना कि कंजक्शन देन का, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो गया। ट्वेंटी वन क्वेश्चन देखेंगे, everybody knows that Ragini is the most unique singer of this college, no error.
अब क्या है द मोस्ट यूनिक, तो द मोस्ट यूनिक है, द मोस्ट यूनिक जो है, यूनिक के पहले द मोस्ट का यूज़ नहीं करेंगे, हम क्या करेंगे, ए का यूज़ करेंगे, क्योंकि हमने देखा था कि जब भी कोई adjective पॉजिटिव डिग्री को सुपरलेटिव डिग्री, मतलब पॉजिटिव डिग्री है लेकिन अर्थ कैसा दे रहा है, सुपरलेटिव डिग्री का अर्थ दे रहा है। जैसे कि कौन-कौन से वो वर्ड हो जाते हैं, वो यूनिक हो जाता है, एक्सीलेंट हो जाता है, major, minor, maximum, minimum, perfect, ये सारे वर्ड क्या हो जाते हैं, पॉजिटिव डिग्री तो होते हैं लेकिन जो अर्थ है वो डेफिनेशन है वो क्या देते हैं कि सुपरलेटिव डिग्री का देते हैं। तो उसमें हम क्या करते हैं, ए का यूज़ करेंगे उससे पहले, तो इसलिए हमारा सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। 22 क्वेश्चन देखेंगे, Rita can sing much than 50 song at a stretch and she has developed this ability by labouring hard, no error. अब यहाँ पे देखिए मच है तो मच के बदले क्या यूज होगा, मोर का यूज करेंगे, क्योंकि क्या है पॉजिटिव डिग्री का क्वांटिटेटिव डिग्री है, तो यहाँ पे मच मतलब क्या कंपेयर कर रहे हैं, है ना, कंपेयर हो रहा है तो मच के बदले क्या मोर का यूज करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 23 क्वेश्चन देखेंगे, She was curious to know what it was that made him stronger and braver than any man of this vil-, village, no error. अब क्या है, एनी मैन के बदले एनी अदर मैन या एनी बडी एल्स का हम यूज करेंगे यहाँ पे। क्यों? क्योंकि ये पूरा सेंटेंस को जो करेक्ट बनाने के लिए हमें एनी अदर मैन या एनी, ये सेंटेंस को करेक्ट बनाने के लिए हम इसका यूज करेंगे, तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा हमारा। 24 क्वेश्चन देखेंगे, she has a remarkably lovely appearance which bring her honour and admiration as well, no error. अभी यहाँ पे है लविंगली, तो लविंगली के बदले क्या करेंगे, ल-, लविंग का यूज करेंगे, क्योंकि लविंग, लविंगली क्या है, एक एडवर्ब है और हमें यहाँ पे किस चीज़ का यूज करना है, adjective का यूज करना है, तो इसलिए हम क्या लविंग का यूज करेंगे, ठीक है, तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन देखेंगे, a lots of book on english grammar are available in the market but this is, this one is the best, no error. अब क्या है कि यहाँ पे ए लॉट्स ऑफ बुक है, तो अ लॉट्स ऑफ बुक का यूज नहीं होगा, अ लॉट ऑफ बुक का यूज होगा, क्योंकि क्या है एक इडियोमेटिक है और इडियोमेटिक कभी भी चेंज नहीं होता है, तो लॉट्स ऑफ नहीं लिखेंगे हम, क्या लिखेंगे, अ लॉट ऑफ लिखेंगे, तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाता है।
ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन देखेंगे। He does not have some money to buy a new X-ray plant, so he is sunk in anxiety, no error. अब यहाँ पे क्या है कि सम, तो सम के बदले हम क्या करेंगे, एनी का यूज करेंगे। क्यों? क्योंकि प्रिडिक्ट, हम कोई चीज़ जब प्रिडिक्ट करने लग जाते हैं या मतलब सेंटेंस जो क्या होता है अफर्मेटिव में होता है या नेगेटिव में होता है, तो हम इसको क्या एनी से डिनोट करते हैं, मतलब एनी लगाते हैं, ना कि सम नहीं लगाएँगे। एसर्टिव सेंटेंस में हम क्या करेंगे, सम का यूज़ करेंगे, लेकिन एनी का यू एनी का यूज़ क्या करेंगे, अफर्मेटिव सेंटेंस हो या फिर नेगेटिव सेंटेंस देता हो तो उसके लिए हम एनी का यूज़ करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन देखेंगे, gold is the most precious of all the metal that are used in ornaments as far as well all know, no error. अब यहाँ पे क्या है, ये पूरा सेंटेंस बिल्कुल ठीक है, तो इसलिए ई ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी एट क्वेश्चन देखेंगे, he is the most successful man in the world I have ever known, no error. तो क्या है, इसमें भी ये पूरा सेंटेंस ठीक है, तो ई ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन देखेंगे, no less than fifty audience are sitting in the hall and waiting for their beloved artist appearance on the stage, no error. अब यहाँ पे क्या है कि हमें दे रखा है नो लेस, तो नो लेस के बजाय क्या करेंगे, नो फीवर का यूज़ करेंगे हम, क्योंकि क्या क्वांटिटी बताना है, लेस क्वांटिटी बताता है, ठीक है, लेस फीवर क्या बताता है, लेस क्वांटिटी बताता है, तो हमें क्या करना, लेस क्वांटिटी ही बताना है, तो लेस क्वांटिटी बताने के लिए हम क्या करेंगे, नो फीवर का यूज़ करेंगे, तो ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। थर्टी क्वेश्चन देखेंगे, her father told her that it would be all the more better if she would find her groom herself, no error. तो यहाँ पे देखिए मोर का हमें यूज, मतलब मोर को हमें हटाना पड़ेगा, क्योंकि मोर मैटर बेटर क्या हो जाएगा, एक डबल कंपैरेटिव बन जाता है, जो मतलब हम कभी भी सेंटेंस में दो कंपैरेटिवली या दो सुपरलेटिव यूज़ नहीं करते हैं एक स्टैंडर्ड english सेंटेंस में, तो इसलिए यहाँ पे मोर को हम हटा देंगे, बेटर का यूज़ होएगा, इसलिए बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। थर्टी वन क्वेश्चन देखेंगे, she had no other hobby than that of wearing a dress of the latest design, no error. तो ये क्या है, पूरा सेंटेंस ठीक है हमारा, no error, E option correct हो जाएगा।
थर्टी टू क्वेश्चन देखेंगे, the this young lady is more beautiful but no not so cultured as her youngest sister, no error. अब यहाँ पे क्या है, मोर ब्यूटीफुल के बाद क्या आएगा, देन का यूज़ करेंगे, क्योंकि हम क्या दो चीज़ों में कंपैरिजन कर रहे हैं, तो कंपैरिजन कर रहे हैं तो कंपैरेटिव डिग्री का लगना ज़रूरी है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, मोर ब्यूटीफुल देन का यूज़ करेंगे, इसलिए बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। थर्टी थ्री क्वेश्चन देखेंगे, much to his fortune he married a girl who was more tall and lovelier than the her elder sister, no error. अब यहाँ पे क्या है कि टॉल है तो टॉल मोर टॉल है वो भी, तो हम कंपेरेटिव डिग्री में क्या आता है, हमेशा टॉलर या मतलब ई आर लगेगा, सुपरलेटिव डिग्री में ई एस टी लगेगा, तो इसलिए मोर टॉल की जगह क्या आएगा, टॉलर का यूज़ करेंगे, तो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। थर्टी फोर क्वेश्चन देखेंगे, what please him more is a healthy criticism of his performance, no error. तो अब देखिए यहाँ पे मोर है तो मोर के बदले क्या आएगा, मोस्ट का यूज़ करेंगे, या मोर के बाद क्या करेंगे, देन का हम यूज़ कर लेंगे, मतलब पर वो देन का यूज़ करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो गलत हो जाएगा, तो इसलिए हम मोस्ट का ही यूज़ करेंगे, क्योंकि वह चीज़ जो उसे सबसे अधिक पसंद करती है, है ना, तो सबसे अधिक पसंद करती है मोस्ट, तो सबसे अधिक पसंद करती है तो मोस्ट आएगा, ना कि मोर देन, कंपेयर नहीं करने हैं हम, तो मोस्ट आएगा, सुपरलेटिव डिग्री आ जाएगा यहाँ पे, तो मोस्ट आ जाएगा, तो इसलिए बी ऑप्शन करेक्ट हो गया हमारा। थर्टी फाइव देखेंगे, it was none other than Indira Gandhi who evinced an exceptional ability to lead the country to fame, no error. तो यहाँ पे क्या है कि पूरा सेंटेंस ठीक है, ई ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। थर्टी सिक्स क्वेश्चन देखेंगे, nowadays the weather is getting cold and the colder, no error. तो यहाँ पे क्या है, मतलब कोल्ड, कोल्ड है, देखिए nowadays the weather is getting cold and colder, तो कोल्ड के बदले क्या लिखेंगे, कोल्डर एंड कोल्डर लिखेंगे, क्योंकि कंपेयर कर रहे हैं, है ना, पिछले दिनों के और आज के दिन से कंपेयर कर रहे हैं, तो हम कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। थर्टी सेवन क्वेश्चन देखेंगे, he often tells us that he does not like anything more than sleeping peacefully, no error. तो पूरा सेंटेंस ये ठीक है, तो नो एरर, ई ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा।
थर्टी एट क्वेश्चन देखेंगे, this photograph was comparatively better than that which he had kept in his purse, no error. अब यहाँ पे क्या है कि बेटर मतलब बेटर के बदले क्या गुड का हम यूज़ कर लेंगे, क्योंकि कंपैरेटिवली रिलेटिवली के बाद क्या आता है, हमेशा पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करते हैं हम, ना कि कंपैरेटिव डिग्री का। तो इसलिए बेटर के बजाय हम क्या लिखेंगे, गुड, मतलब this photograph was comparatively good, ठीक है, ये कहना ठीक रहेगा, तो इसलिए बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। थर्टी नाइन क्वेश्चन देखेंगे, she was started to see in her drawing room a most popular film producer, no error. तो क्या है, ये पूरा सेंटेंस ठीक है, तो ई ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। फोर्टी क्वेश्चन देखेंगे, India is better than most other film producing country of the world, no error. अब यहाँ पे क्या है कि अब, मतलब अदर के बदले क्या लिखेंगे, अदर्स लिखा है यहाँ पे, तो अदर्स नहीं होता है, अदर होता है। Any other, all other, most other होगा हमेशा, मतलब कभी भी अदर को हम प्लूरल फॉर्म में नहीं बनाया जाता है, तो हम क्या सिंगुलर फॉर्म में अदर लिखेंगे, तो इसलिए बी ऑप्शन करेक्ट होगा। फोर्टी वन क्वेश्चन देखेंगे, non non can believe that Ramesh is happier than grieved to know it, no error. अब क्या है, हैप्पियर है, तो हैप्पियर के बदले क्या लिखेंगे हम, मोर हैप्पी लिखेंगे, क्योंकि दो adjective की क्या कर रहे हैं हम, कंपैरिजन कर रहे हैं, तो कंपैरिजन करने के लिए हम कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ करेंगे, मोर हैप्पी, ठीक है, ना कि हैप्पियर का यूज़ करेंगे, तो सी ऑप्शन करेक्ट होगा। फोर्टी टू क्वेश्चन देखेंगे, Delhi is far better than any other metropolis of Pakistan, no error. अब यहाँ पे क्या है, अदर है, तो अदर का यूज हम नहीं करेंगे, क्योंकि क्या एक ग्रुप की बात हो रही है, कंपैरिजन यहाँ पे मतलब किसी की तुलना नहीं हो रही है, हम एक ग्रुप की बात कर रहे हैं, तो एनी के बाद हमेशा अदर नहीं आएगा, एनी के बाद क्या आएगा, सिंगुलर नाउन लिखेंगे, तो एनी के बाद अदर को हटा देंगे, सिंगुलर नाउन का भी यूज करेंगे, ठीक है, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो गया। फोर्टी थ्री क्वेश्चन देखेंगे, all your attempts are daring but this one is certainly the more daring, no error. अब यहाँ पे क्या है कि मोर डेयरिंग मतलब द मोर डेयरिंग, तो मोर डेयरिंग के बदले क्या आएगा, मोस्ट का यूज करेंगे हम, क्योंकि क्या तो यहाँ पे कंपैरिजन नहीं हो रहा है, यहाँ पे सुपरलेटिव डिग्री आएगा, सिर्फ मतलब एक होल चीज़ के बारे में, एक चीज़ को बहुत सारी चीज़ों से क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं, तो इसलिए क्या करेंगे, मोस्ट का यूज़ करेंगे, तो डी ऑप्शन करेक्ट होगा।
फोर्टी फोर क्वेश्चन देखेंगे, this is the most difficult sum I have ever solve within five minutes no error. अब यहाँ पे क्या है, मोर की जगह क्या आएगा, मोस्ट डिफिकल्ट आएगा, क्योंकि यहाँ पे भी क्या पता चलता है, मतलब एवर सॉल्व मतलब कभी सॉल्व नहीं किया, मतलब वो इस बहुत सारी चीज़ों से क्या कर रहा है, एक चीज़ को हटा रहा है, तो इसलिए सुपरलेटिव डिग्री यूज़ करेंगे, तो इसलिए बी ऑप्शन करेक्ट होगा। फोर्टी फाइव देखेंगे question, there is no one whom I esteem highly than your mother and father no error. अब यहाँ पे क्या है, हाईली है, तो हाईली मतलब अब दो चीज़ों को यहाँ पे क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं, तो कंपेयर करने के लिए क्या करेंगे, कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हाईली नहीं आएगा क्योंकि हायर आएगा, तो हाईली के बजाय क्या करेंगे, हायर, हायर देन, तो सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अब है forty six, he failed to find out the solution to all the problem despite his thoroughly study of the book no error. अब यहाँ पे क्या है, थोरोली है, तो थोरोली के बदले क्या करेंगे, थ्रो करेंगे, क्योंकि थोरोली क्या होता है, एक एडवर्ब हो जाता है, और थ्रो क्या है, adjective है। तो हम यहाँ पे मतलब adjective का जो पूरा सेंटेंस है उसका मीनिंग क्या है, adjective से ही निकल के आएगा, तो इसलिए adjective का यूज़ करेंगे यहाँ पे, तो सी ऑप्शन हमारा ठीक होगा। फोर्टी सेवन क्वेश्चन देखते हैं, since has given us a lot yet life is becoming more and more painful no error. तो ये पूरा सेंटेंस ठीक है, नो एरर, हमारा ई ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी एट क्वेश्चन देखेंगे, Ramesh is as good if not better than all the members of the club which is known as the Lions Club no error. अब यहाँ पे क्या है, एज गुड के बाद क्या करेंगे, एज गुड एज होता है हमेशा, मतलब एज को मतलब अगर बीच में पॉजिटिव डिग्री है और या फिर कंपैरेटिव डिग्री भी है तो एज क्या है, दोनों तरफ आता है, तो क्या करेंगे, एज गुड एज लिखेंगे, या फिर अगर कंपैरेटिव डिग्री भी होता तो एज बेटर एज लिखते, ठीक है, तो इसलिए एज गुड एज आएगा, तो ए ऑप्शन करेक्ट होगा। फोर्टी नाइन क्वेश्चन देखेंगे, He felt happily to learn that his younger brother had got a prestigious job in the in he bank, no error. तो यहाँ पे क्या है कि हैप्पीली है, तो हैप्पीली के बदले क्या आएगा, हैप्पी का यूज़ करेंगे, क्योंकि क्या है यहाँ पे फीलिंग्स का पता चल रहा है, है ना। अगर फील, टेस्ट, सीम, अपीयर, ये सारे जो क्या है कैप्यूला वर्ब होते हैं, तो इसके बाद क्या आता है, adjective का यूज़ होता है। कैपू-, कैप्यूला वर्ब के बाद क्या आता है, हमेशा adjective का यूज़ होता है, ना कि एडवर्ब का यूज़ होगा। तो हैप्पीली क्या है, एक एडवर्ब है, तो एडवर्ब का यूज़ नहीं करेंगे हम, adjective का यूज़ करेंगे। तो क्या करेंगे यहाँ पे, हैप्पीली के बजाय क्या करेंगे, हैप्पी लिखेंगे, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो गया।
फिफ्टी हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। The principal has great power of making some useful plans but the professor have even greatest ability foil them no error. अब यहाँ पे ग्रेटेस्ट के बदले क्या ग्रेटर का यूज़ करेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, कंपेयर कर रहे हैं हम, ठीक है, तो कंपेरिजन में कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ होगा, तो इसलिए ग्रेटर, ग्रेटर का यूज़ करेंगे। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट होता है, ठीक है। तो आज का वीडियो हमारा यहीं पे कंप्लीट होता है। आप इसको अच्छे से देखिएगा, पहले खुद करने की कोशिश कीजिएगा। Okay, thank you.